तो हां दोस्तों यह पावर ट्रग ट्राकटार 434 MODल है और इसका एक प्रॉब्लम हुआ कि ट्रॉली में चल रहा था और एक्सिडेज कर गया है ट्र यानि कि यह गढ़े में नहीं इस बाएट लेपर साइड दाहिन कहें गड़े में लट शुका था और इसके पिश्टन के ऊपर दूर में चल रहा था तो इसी में चल रहा था और यह जब ट्र कि एक्सिडेंट हुआ। उसके बाद जब ट्राइवर है और कभी भी जब ट्राक्टर एक्सिडेंट होता है तो इस तरह का आपके साथ भी नहुत तो अच्छी बात है लेकिन अगर से हो जाता है सब से पहला सेप्टी और प्रात्मिक्ता को देना सबसे पहले अपना सेप्टी देखना है और अगर अपना सेप्टी देखते हुए ट्रIGHक्टर बंद करने का अंगर टाइम मिलता है तो ट्रेकटर को बंद कर देना चाहिए मुइझा आज एक्कारट रह और एक्सिडेंट हुआ तो स्टार्ट रहने के बाद फिर ट्रेक्टर बाद में यह बंद किया गया और जब बंद हुआ जब बंद इस ट्रेक्टर को किया गया इस यह ट्रेक्टर खुद बंद नहीं हुआ है कभी क्या होता है कि ट्रेक्टर चलते चलते एक्सिडेंट जब ह तो उसमें होता क्या है कि जब भी ट्रक्टर अगर एक्सिडेंट होता है तो एक्सिडेंट के समय में सबसे पहले अपना खुद बखुद बचना है और दूसरा नंबर कि ट्रक्टर को बंद करने का प्रयास करना है तो यह ट्रक्टर को इन्होंने बंद किया था यह पहले कराक्षा नहीं था यह बंद किया गया था ठीक्टर तो जाला चांस था कि बचा रहा साथ लेकिन हुआ क्या है कि जब ट्रेक्टरगों सिधा किया रोट पर उसके बाद फिर से इसका ये वीडियो के निचे इसका version 2016 अगर आप व्यीयो को नहीं देखें थार लिक दो सबसे पहले जब है झाला से किमें देखना है कि हमें खुद का बचाव करना है और उसके बाद समय भी मिल्ता है तो हम विल तक्टर कभी बचाव करेंगे यानि कि लाए को बंद करत कर देना बहुत ज्यूदुरी है और बंद करने के वाद सीधा फिर से कभी बीना में दिखाए हुए खुद बखुद अग्रबसे तरे करने का प्राइसस में करना पाली किम्नक्तिकणकर्य, आगउडускरों करनां दयुक्स राहि से भी नज्दी की बरट सोब जो ऑए फिर चयने क्या को बुला और इसे कराना चाहिए और चैक्प करणने के रही पणब कब ड्रक्त करें तो इस तरह से हम जल्दी में करके इस तरह करके helemaal 50 चार्ट तरह को दिखाते हैं किस तरह से इसका धुआ आरा और कि तरह से साउंड है तो अब हम ट्रक्तर को स्टार्ट कर लेते हैं और उसका बाद जंदी से इसको खोलेंगे कि यह एड़ को खोल कर दिखाएंगे कि इसका कौन सा कनेक्टिंग बैंड हुआ है जैसा कि देख सकते हैं धुआ तो यह उजलाब सफेद हुआ राइज के साइलेंसर से और यह तो एसे आंट चला जाता थोड़ा बहुत तो इसका आयल तो ऐसे पिश्टन से बाहर निकाला गया इंजेक्टर खोल कर तो ट्रक्टर चल कर आया है और अभी तक इसका जो आईल होगा और आप तो शुब जाना चाहिए था लेकिन अभी तक इसका जो हुआ है और ब्लेक और हाई ताहिला है आप अब देखा कि इसका साइलेंसर से भूआ रहा है बलेक और भाइड दोनों ज्यादा भाइट आरा उज्छला धुआ तो अभी हम इसके हेट को खोलेंगे और हैट को खूलने के वाद से हम दिखाते हैं कि इसका कौन सा कनेक्टिंग वैंड हुआ तो तब तक के लिए कास्टिंग था वो भी दिखाया था कि इस तरह से उत्का उजला धुवा रहा था सैलेंसर द्वारा और इधर संप भी खुल लिए हैं कि इंजन चेंबर तो यह देख सकते हैं पुली तरह से भी खुला हुआ है और अभी हम इंजन को घड़ी की सीधी दिशा में घुमाएंगे और दिखाएंगे कौन साइस का स्लेंडर का कनेक्टिंग बैंड हुआ है तो इस तरह से में इंजन को घुमाते जाएंगे Awards ऑड़ेक्टिंग से देख सकते हैं तो अभी हम इंजन को घुमाएंगे ख़ड़ी के सीधी दिसा में इस तरह से और अराम-अराम से घुमाएंगे और देखना है किका कौन सा पिश्टन जैसे कि यह तिसरा नमबर का फ्लाइविल साइट का जो यह की की से क्पिनेक्टिंग यहां से पिष्टन रिटन हो रहा है और हम कुल्टा घुमाएंगे रिटन होने लगा क्यों तो इसी पात से ये रिटर्न हो जाता इसी जगह से 누辈 है संब ये बहुत दुरी पर है ones are the first and और इसका अभिकार प्रीश्टन तो इसका पिस्टन उपर आना चाहे लेकिन होने का लच्छन है पाचान है और इसका कनेक्टिंग बेंड हुआ है इसलिए इसका यह पिष्टन यहीं से कुछ दूरी पहले से ही रिटर्न हो जा रहा है लेकिन और अगर हम मिन्जन को घुमाएंगे तो इसका फूरा जो टीडी सी पोजिशन आता है और करीब करीब लाइन सिलिंडर के इस जगह तक यह कटिंग रहता है इस जगह तक यहां तक आना चाहिए लेकिन यह इस जगह से रिटर्न हो जा रहा है तो फिर से हम इंजन को घड़ी की सीधी दिसानों घुमाएंगे घिरे-दिरे देखे यह रिटर्न जाना शुरू हो चुका है और रिटर्न जाने लगा और यह देखे यह पिस्टन दूसरा नंबर से लेंडर का यह पूरी तरह से टीडी सी पे आ चुका है तो यह बिल्कुल एकदम लेबल में है लाइनर कोर में जो यहां पे कट रहता है तो इसका देखने जाएगा तो यह पूरी टॉप पर आने के बाद रिटर्न जाना चाहिए और इसे यह फास्ट सेलेंडर का तो यह बस देख सकते हैं यह भी बिल्कुल टीडी सी पोजिसन में आ गया है और यह भी बिल्कुल लाइनर के यह जो कोरी है कटिंग का भाग तो यहां तक कि पिश्टन आ चुका है तो इसका मतलब है यह फास्व लेंडर का और सेकेंड सेलेंडर का क्नेक्टिंग बचा हुआ है और यह थाड नॉमबर का सेलेंडर का इसका कनेक्टिंग पूरी तरह से बैंड हो तो एक बाद फिर से हम घुमा करें और इंजन को चेक खराएंगे तो इसको आप ध्यान से देखना आप लोग देरे देरे घुमाएंगा तो देख सकते हैं तीनों सिलेंडर का पिश्टन कौन कहां से डिडर नहों रहा है तो यह दोनों सिलेंडर का पिश्टन बिल्कूल टीडी सी पे आने का बाद रिटर्न हो रहा है और यह तीसरा नंबर का पिश्टन है इसी पॉइंट से एडिटर्न चला रहा है यानिकि पूरी पूरी टॉप टीडी सी पोजिशन पे इसका पिश्टन नहीं आ रहा तीसरा नंबर सिलेंडर का तो इसका कनेक्टिंग बैंड है और अभी आपने देखा यह दोनों सिलेंडर का पिश्टन पूरी तरह से टीडी सी पोजिशन में आ रहा है और बाके इसका जो हमने स्वप खोला है तो इसमें यह लाइनर सिलेंडर का यह टूटा हुआ टुकरा मिला है जो कि यह ज्यादा बैंड हुआ है तीसरा नंबर सि लाइनर का तुकरा है और इसके बाद कि यह भी टूकरा है कई भाग में से कई भाग में इसका लाइनर के रेखोकर टूटा है तो जब धिया ट्रेक्टर एक्सिडेंट होता है तो सबसे पहले नजदी की बब सबसे मेकेनिक को बुला कर और एक वर च्छेक करा लेना को तोड़ जाता है इनक वाग में उपर का पीस्टन का पीन में अलग लगा रहता है और नीचे कि स्केडार वी कर सकता है एगल कर सकता है थो इस तरह से कभी अगर घुकसराद म。 इसे बिल्कूल अपने मर्जी से चाने का परियास नहीं करना चाहिए, और अगर अपना मर्जी से चाहिआ, सब्सक्राइब कि इन्होंने अपने आपन नहीं तो यह पता चलता कि इसकर फिश्टन की ऊपर आई स्टाट करने का प्रयास किया तो इस ही के कारण से इसमें आयल, इस भधर किना है, यह पूरी तरह से बैंड हो चुका, इसका इसा को इसा कर स्टू gotta इसके लिए हम जल्दी से तीनों पिस्टन को निकालेंगे और इसका हाफ हमें करना ही होगा उसका तेन को बाहर करते हैं और भाहर करने के भाते हैं तो बहुन निकाल लिए हैं और किनेक्टिंग को भी तो अबी दिखाएंगे सक जो तीन नमर का जो पिश्टन का जो टोप पुरा टिडिसी पोजिचन में नहीं आ रहा था रहा था तो तिन नमर का इसका कनेक्टिंग बैंट है तो यह देख सकते हैं इसका तीनों पिष्टन और कनेक्टिव तो यह देख सकते हैं यह वाला कनेक्टिव जो कि तीसरा नमबर से लेंडर का जो कनेक्टिव था और यह बैंड हो चुका था पुरी तरह से दिखाई भी दे रहा है कि इस तरह से पूरी तरह से बैंड हुआ और इसी के बैंड होने के कारण से यह लाइनर से लेंडर टूटा कि यह देख सकते हैं यह तीन नमर का सिलेंडर क्रेक हो चुका है तो इसे भी में चेंज करना है और इसका एक कनेक्टिंग यह पूरी तरह से बैंड है यह वीडियो में भी दिखाई दे रहा होगा पूरी तरह से क्लीन कि यह बिल्कुल बैंड है तो इसका एक कनेक्टिंग को चेंज करना है और यह एक लाइनर कि लाइनर सिलेंडर और एक यह कनेक्टिंग और बाकी इसका जो दो कनेक्टिंग है वह दोलों ठीक है बिल्कुल अश्टेक है सीधा है और इसमें कोई इसमें किसी तरह का आयल इसके पिष्टन के ऊपर नहीं गया था बिल्कुल सुखा हुआ था पिष्टन है यह बचा हुआ है थो कनेक्टिंग वादि के हम इसका कनेक्टिंग बैरिंग का बुस्ट है यह में चेंज करना है करने दोनों को चंगे तरिंग चांजह करेंगा है यह वह लग चेंज़ करेंगे और यह लाइनर से लेंदर outsidersrement зачем अब अब ट्र kaç आरे सब सारे पार्ट्व को तो हमें चैन्ज करना है मुक्रुप्स पार्ट्थ को हमें support company पare комна उब आ होगा तो हम इसका पार्ट्थ मंगवाएंगे तो पार्ट्थ को दिखाएंगे तो इसे इसaled पूल इंजन जोब और हाफ इंजन जोब का भी वीडियो डाला हुआ इसी चैनल पर अगर अभी तक आप ने इसका वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो देख सकते हैं और ऐसे भी मैं इस वीडियो के निचे डिस्क्रीशन में उसका लिंक देद हुआ उस लिए पर भी जाक करने का मुखरीज नहीं था कि कैसे हमें ट्रक्टर को जब एक्सिडेंट होता है तो साथ धानी रखना चाहिए और अगर हम नजर अंदाज करते हैं या गलती कर देते हैं स्टार्ट करने का पर्यास कर देते हैं बिना मेकेनिक से कराये हुए तो किस तरह से प्रोब्लम आता चैनल के बलोग में भी बलोग को भी देमेज करता है तो इसी तरह से जब हम इसका पार्ट्स आएगा तो पार्ट्स का वीडियो दिखाएंगा तो तब तक के लिए वीडियो में बन रहे हैं और चैनल पर नहीं है या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया त ताकि हर किसान भाईों को भी किनोंड़ का रिए तो जल्दी से इसका पर्ट मंगवाते हैं रुजके बाद इस इंजन का जो पार्ट्स डेमेज हुआ था कनेक्टिंग बैड हुआ था तीन नम्मर का और लाइनर से लेंडर क्रेप हुआ था तूटा था जो कि हमने पहले वीडियो में दिखाया था तो हम इसके यह इंजन बलोग को और करेंग को और संप को अच्छे से इसका सारे पार पार्ट्स डेमिर था जो हमने पार्ट्स को मंगवाया है इसको और ट्रक्टर का और इंजन पार्ट्स तो यह कनेक्टिंग रड जो की बैंड हुआ था तीन नम्मर का तो इसे हमें चेंज करना था और इसी के कारण से इसका हाफ पिंजन खोलना पड़ा एक्सिडेंट होने डी 10 36 0930 है जो कि इसमें 74 60 भी आता है तो 74 60 का उसमें पार्ट्नमर का किनेक्टिंग उपलवद नहीं था मार्केट में तो हमें यह लगाना पड़ा तो यह कनेक्टिंग रड और उसके बाद यह रिंग तो रिंग भी तो जरूरी है सुभावी के कि इसका खुला आएंगे तो रिंग तो चेन ही होगा तो डी 100740 190.9 कीट पिस्टन रिंग सेट चार चोतिस और चार पाइटिस में आता है तो इसे विचेन करना है और इसका कनेक्टिंग बाइरिंग बीगन बाइरिंग तो यह द 708 रूपीज और यह रिंग का यह मार्पी था तो लोसर अगे तो लोसर साइटीस रूपया रिंग का और यह कनेक्टिंग का देख सकते हैं प्राइज 370 रूपया और यह तीसरा लाइनर सिलेंडर जो कि खिरेक हुआ था टूटा हुआ था तो इसे भी हमें चेंज करना था किनेक्टिंग बैंड होने के कारण ज्यादा बैंड हुआ था इसलिए इसका यह लाइनर कोरी भी टूटा था तो इसका पार्ट नमरे डी वन टिर्पल जीरो बान में बीस लाइनर सिलेंडर यह थिरी तो यह लाइनर को भी हमें चेंज करना है और उसके बाद यह हैड़ ग और इसका यह फिल्टर हैड्रोलिक्स फिल्टर यह भी चेंज होगा क्योंकि सर्विस भी करना है हमें पुरा इसका आइल भी चेंज करना है तो यह आइल फिल्टर यह भी चेंज करना है और इसका आइल भी साथ लिटर का भी चेंज करना है और यह डी एक्सो एक्सो चालिस के नििढ़ है यह लाइनर सील द्विसक पार्ट निदर है डीवज्ण डवरन डवल एरौ इ Iran 490 409 its 140 कोई सब रा पार्जों में चेंण करना था और बाकिके सारह पार्च कौकता से بासिंद कर लिए हैं और इसे सारे इसके सारे पार्ज को बहुत से मल करेंगे लाइनर इस चैनल पर अपलोड है अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो वीडियो को भी एक बार जब देख लेना उसमें इसका सेटिंग रिंग सेटिंग और हेड़ गैस किट लगाना और टैपिट सेटिंग उसमें सारा वीडियो का सीन दिखाया गया है तो उसका मैं इस वीडियो के नीचे भी डिस्क्रिप्सन में लिंक दे दूँगा और लिंक पर भी जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं तो बस यह वीडियो बनाने का मुखरूप से रिजन नहीं था मुखरूप से बताना छोटा सा मैसेज देना था कि जब ट्रेक्टर एक्सिडेंट होता है तो हमे किन-किन बातों को ध्यान रखना चाहिए हमें क्या नहीं करना चाहिए गलतियां जिससे की ट्रेक्टर अगर बचा हुआ है तो बच जाए और यह ट्रेक्टर बचा हुआ ही था इसमें जब यह पल्टा था एक्सिडेंट हुआ थो तो उसमें यह खुद ही ऑनर भाई ने ऑ दो को लेकिन को लाकर और शेंचिए ट्रेक्टर को डार। और इस के करते हैं तो बिना वज़े विडिव वी तक्वी नुक्साना आजाता है जैसे कि ए नुक्साना आया और खर्चा का झा भी सामना करना पड़ता है तो जल्दी समें zegare करते हैं और अस्वी यह तक्तर करें आभी तेक्टर स्टार्टिंग पोजिशन में आ गया है जैसे कि विल्कुल रेडी हो चुका है अस्टार्ट के लिए और आप कहेंगे कि इसमें आपने कोई सेटिंग नहीं दिखाया ॥ टैपसेटिंग कैसे किया और इसका लृटक कैसे सेट किया इसका टर्क कितना दिया इसका हेड का टॉर कितना होता है इसका सी इसका कनेक्टिंग का टॉर कितना होता है तो यह सारा वीडियो बहुत सारा वीडियो कि आतब हो जाता है डर हो जाता है लोगों को जसके साथ ऐसा अगर यह with दूझ ऑप लोगों को किसानभाईों तो हमाने हापसा होता है तो developing ह Карना और गलती हमें नहीं का northeast का मुठ रूप से धेजान देना है कि बहुत सारे तो हमें नहीं करना चाहिए गलतियां भी हम लोग कर देते हैं जिसके कारण से इसमें मोटा खर्चा और बेवजय का खर्च आजाता है जिससे हमें भारी नुकसान का सामना करना पड़ता है तो हमें जब भी अगर ट्कर évजिदेन्ट होता है तो सबसे पहले तो प्राथ मिल क्या है कि हमें खूद बचना चाहिए और उसके। बाद अगर हमें बचने के बाद सेप्टी हम खूद रहने के बाद हम ट्रैक्टर को भी सेप्टी रख सकते हैं तो सबसे पहले हमें खुद ही सेप्टी रखना है उसके बाद ट्रैक्टर को देखना है तो कभी भी अगर ट्रैक्टर एक्षिडेंट होता है तो सबसे पहले खुद बचे और दूसरा नमर में कि ध्यान रखें कि हम ट्रैक्टर को सोकता है कि आपका कनेक्टिंग हो जाता है तूट जाता है हो सकता है कि आपका लाइनर सेलेंडर जैसे इस में टूटा Mission सकता है तो वेगर का या लागत मोटा लागत तो हमें श्रक्तों को ध्यान देना देए Bernard ट्रैक्टर को चलाने लेक बैस बनाने का मुख्रूप से रीजन नहीं था कि कि हम छोटा समय से हैं कृषान ने कि विसका होगा और आपने वीडियो को अच्छा से देखा होगा और वीडियो को समझा भी होगा अभी हम इस टैक्टर कह स्टार्ट करेंगे और इसे 8 गौंट 2500 गंटा 20 दस घंटा तक इसे सुनाएंगे और इस तरह टेक्टर का आ स्मोकिंग भी दिखाएंगे कि किस तरह से इसमें धुआ आ रहा है तो अब हम इसे आठ दस घंटा इसे फिली आइडल रामा करेंगे ताकि इसका रिंग बिल्कुल अच्छे तरह से सरे तो जाला इसे चलाना नहीं है कि इसका फूल इंगें का जोग हुआ नहीं है कि आप से दशनता बहुत काफी आप दशनता चलाएंगे और इसका डेख सकते हैं हुआ है तो जैसा कि देखा इसका कि की स्कारा से इसका एग्जास्टिंग आ रहा है काला है काला हुआ है तो इस तरह से प्रसों समादी मेकेंटल वीडियो देखने के लिए और यह वीडियो के लिए एक लाइक सब्सक्राइब को बनता ही है आप से जरू करें ताकि हर किसान वायों को भी इसकी नोले लग उनकार दिले तो बस अज इतना है मिलते हैं फिर से किसी लेक्स वीडियों के साथ